हिंदू पंचांग के अनुसार अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को पितृ विसर्जनी अमावस्या कहा जाता है। इस दिन श्राद्ध पक्ष का समापन होता है और पितृलोक से आए हुए पितृजन अपने लोक को लौट जाते हैं। इस दिन ब्राह्मण को भोजन तथा दान आदि से पितृजन तृप्त होते हैं और जाते समय अपने पुत्र, पौत्र और परिवार को आशीर्वाद देकर जाते हैं। तो आइए जानते हैं साल 2022 में अश्विन अमावस्या कब है, अमावस्या तिथि का प्रारंभ कब हो रहा है और कब समाप्ति। मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सर्व पितृ अमावस्या या पितृ विसर्जनी अमावस्या 26 सितंबर 2022 को है। अश्विन शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि का शुरू 26 सितंबर 2022 को सुबह तीन बजकर तेईस मिनट से और इसकी समाप्ति 27 सितंबर को सुबह तीन बजकर आठ मिनट तक। सर्व पितृ अमावस्या पर कैसे दे पितरों को विदाई? सर्व पितृ विसर्जनी अमावस्या के दिन स्नान कर सफ़ेद वस्त्र पहनकर पितरों के नाम का तर्पण करें। दक्षिणमुखी होकर बैठें और एक तांबे के पात्र में गंगा जल या स्वच्छ पानी भर लें। उसमें काले तिल और थोड़ा कच्चा दूध कुश डालकर तर्पण करें। तर्पण करते वक्त इस मंत्र का जाप करें, ओम पितृगणाय विद्महे जगधारणीय धीमहि तन्नो पितरो प्रचोदयात् और पितरों की शांति की प्रार्थना करें। इस दिन ब्राह्मण भोजन जरूर कराएं। भोजन में खीर जरूर बनवाएं। ब्राह्मणों के लिए जो भोजन बनाया है उसमें से पांच हिस्से निकाल दें, देवताओं के, गाय, कुत्ते, कौए और चींटियों के लिए। यह अनुष्ठान आमतौर पर परिवार के सबसे वरिष्ठ पुरुष सदस्य द्वारा ही किया जाता है। इसमें ब्राह्मणों के चरण को धोया जाता है और उन्हें पवित्र स्थान पर बैठाया जाता है। अब ब्राह्मणों को वस्त्र और सामर्थ्य अनुसार दक्षिणा देकर उनका आशीर्वाद लें और उन्हें सम्मान पूर्वक विदा करें। इस दिन दीपदान करने की परंपरा भी है। हालांकि अलग-अलग जगहों पर देश काल स्थान के स्थान पर पितृ विसर्जन की विधि अलग-अलग है। आशा है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री कृष्ण।